दोस्तों आप कोई भी इलुक्ट्रिन समान जब रिप्यर करते हो तो उससे पहले आपको सीरीज लेंप की बहुत ही अबशुफता होती है क्योंकि अगर आपके पास सीरीज लेंप नहीं होगा तो आप कोई भी समान को रिप्यर नहीं कर पाऊगे जैसे कि कलर टीवी पंखा फ्रीज कोई भी चीज हो आप उसे रिप्यर नहीं कर पाऊगे तो उससे लिए आपको सबसे पहले सीरीज लेंप बनाना बहुत ही ज़र रहे है तो दोस्तों आज मैं एक सीरीज लेंप बना के दिखाने वाला हूँ और बहुत ही आसान तरीके से और सिरिफ 20 रूपिया में पहुत ही आसान तरीके से रिप्यर कर पाऊगे चेक कर पाऊगे क्योंकि series lamp नहीं होगा तो आप कोई भी समान को check नहीं कर पाऊगे तो चलिए दोस्ता हम video start करते हैं और आपको फटा पट series lamp बना के दिखाते हैं तो दोस्तो वीडियो को start करने से पहले आपस एक request है कि अगर आप मेरे channel में नहीं हो तो please मेरे channel को subscribe कर लीजिए और वीडियो को एक like के जिए और bell button को दबाना ना भूले दोस्तो क्योंकि कोई भी नया वीडियो में जब post करूँगा तो सबसे पहले आपके पास notification जाएगा तो चलिए दोस्तो हम वीडियो को start करते हैं है तो आपको सबसे पहले क्या करना है दोस्तो अब देख सकते हो यहाँ पर अब देख सकतो जो ंब देख सकतो जो red wire और black wire हddा तो एक ही wire को हम cut कर देंगी यहाँ पर चलिए हम यहाँ पर एक wire को cut कर जैसे कि अब देख सकते हो हैं मैंने रेड वायर को कट कर देते हैं चलिए एक वायर को मैंने कट कर दिया देखिए मैंने दो भाग किया वायर को और एक वायर को कट कर दिया अब हम होल्डर को जो है ओपिन कर लेंगे चलिए बहार निकाल लेते हैं अब क्या करेंगे दोस्तो जो wire मैंने cut किया इस दोनो fire के हम इस holder के अंदर डाल देखे इस तरह से मैंने यहाँ पर डाल दिया देख सेक्टे हो दोस्तो इस तरह से अब देखे दोस्तो इसको थोड़ा से हम कॉपन निकाल लेगे इसका दोनो wire का और इस तरह से देखिए यहां जो होल्डर का दो पीन देख रहे हूँ आप यहां पर चलिए हम एक में लगा देते हैं एक वायर एक पीन में इस तरह से देखिए शलिये से हम टाइट कर देते हैं दोस्तों और जो दुसरा पिन बचा हुआ है दुसरा वायर को हम जोड़ देते हैं देखे इस तरह से तब देख सकते हो दोस्तों इस तरह से आपको जोड़ लेना है बहुत ही आसान तरीका में बता रहा हूँ आपको सीरिज लम बनाने का सीरिज लम बना के आप किसी के घर में भी जाके आप बहुत ही आराम से कुछ भी रिपियर कर सकते हो कोई भी समान को आप रिपियर कर सकते हो देखिए इस तरह से आप देख सकते हो यह बीच में हो गया अब इसका दो टुकरा बचा है देख सकते हो दोस्तों इस होलडर में देख सकते हो दो देखिए दो टुकरा बचा है एक साइड दूसरा साइड अब देख सकते हो तो कोई भी एक साइड में आपको क्या करना है दो जो देख रहे हो आप प्लाग तो इस तरह से आपको जोल लेना है दो वायर को दो पीन में ठीक है चलिए हम फटा-फट जोल लेते हैं इसको अब हम इस प्लाइक मेशें कर लेते हैं चलिए इसके कोबर लगाते हैं इस तरह से चलिए हम कोबर लगाते हैं दुस्तो So friends, अब देख सकते हैं मैंने फ्लाग को लगा चुका हूं, ठीक है और हॉललर को भी लगा चुका हूं मैं अब क्या करना है दोस्तों आपको एक बल्प लेना है एक स्वाट का बल्प लेना है, ठीक है और आपको यहाँ पर लगा देना है, देखिए इस तरह से जेख चुका है और इसको थोड़ा अपको इसका कौभार निकाल लेना देखिए इस marked कर देखिए मैं इसके कौभार निकाल चुका हूँ अब अब यह सिरीज लम को आप किसी का भी घर लेजा सकते हो और आराम से काम कर सकते हो देख सकतर अब मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ तो चलिए हम पावर ले लता हूँ देखिए इसमें हम पावर डाल देते हैं और देखिए इस तरह से टेस्ट करेंगे तो देखिए बाल गलो हो रहा है ठीक है यह सीरीज लम्प बनकर तयार हो चुका है दोस्तों अब आपको मौटर भी चेक करके दिखाता हूँ तो चलिए एक मौटर ले ले लेता हूँ और आपको चेक करके दिखाता हूँ देखिए इस तरह से देखिए दोस्तों इस तरह से मॉटर को चेक करके दिखाता हूँ आपको देख सकतो हो यह गुलो हो रहा है ठीक है दुसरा वायर भी मैं चेक करते हूँ इस तरह से आप खराब या सही का पहचान कर सकते हो सोट हो या कुछ भी हो आप इसमें पता कर सकते हो कि सोट है या धीक है देख सकते हो दोस्तों तो सौफिरेंट्स मैं आपको इस वीडियो में सीरिज लंब बना के दिखाया बहुत ही अच्छा यह सीरिज लंब है तापकोएसा लगा अगर आपको अच्छा तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करना थैंक्यू थैंक्यू सो मच